हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं medplus health इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ चुका है सामने, तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, वही आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो अंत तक देखते रहना। medplus health इस कंपनी की बात करें, इस कंपनी का यहाँ पर पूरा नाम है medplus health services limited. इस कंपनी का यहाँ पर सारे के सारे results में मिलियंस में अमाउंट्स बताई गई है। कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी के results को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे कंपनी की इनकम के बारे में, तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिल जाता है nine thousand seven hundred eighty nine point fifty five million rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में लगातार तेजी होती हुई नजर आती है। इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो एक्सपेंस इस कंपनी का देखने को मिल जाता है यहाँ पर से three eight sorry nine thousand eight hundred sixty sorry nine thousand six hundred eighty three million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें, लगातार एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ रहा है। ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी के एक्सपेंस बढ़ा है। एक चीज़ याद रखना, कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आप लोग देखने जाते हो तो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के प्रॉफिट गिर रहे हैं, बाकी ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी के प्रॉफिट में इजाफा देखने को मिल रहा है। ये एक यहाँ पर लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से आप लोग देखना चाहते हो ये कंपनी को, तो आप लोग ज़रूर से इस कंपनी को यहाँ पर से वॉच लिस्ट में रख सकते हो। बाकी इन्वेस्टमेंट पर्पज से ये कंपनी बिल्कुल भी अभी अच्छी नहीं नजर आ रही है। इस कंपनी के ई पी एस की बात करें तो वो भी कंटिन्यूस डाउन होते हुए नजर आ रहा है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर, ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी इस कंपनी के ई पी एस आप लोग देख सकते हो यहाँ पर इंप्रूव होते हुए नजर आ जाते हैं। इसी सेगमेंट के अंदर एक चीज़ बता दूँ, आने वाले समय में फार्म ईजी करके एक कंपनी है, वो भी I P O लाने जा रही है दो हज़ार तेईस के अंदर, बाईस तेईस के अंदर। तो ये कंपनी इसी सेगमेंट के अंदर काम करी है, उसका ब्रांड वैल्यू बहुत ज़्यादा है। इसी की वजह से मेरे को ऐसा लगता है ऐसी छोटी मोटी कंपनियां आने वाले समय में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर सकती है। ये एक पूरा सेक्टर बहुत ज़्यादा ग्रोइंग सेक्टर है, अच्छे मार्जिन वाला सेक्टर है, पर अभी भी यहाँ पर से बहुत ज़्यादा पेनिट्रेशन कम है, बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर इस कम ऐसी प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ये सारी चीज़ों की वजह से अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा बड़ी है। पर एक चीज़ याद रखना, कंपनी के अंदर रिस्क भी बहुत ज़्यादा बड़ा है, वैल्यूएशन थोड़ी हाई है, इसी वजह से इस कंपनी के शेयर को अभी तो खरीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आने वाले समय में कंपनी का शेयर साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास आता है तो खरीदारी करके चल सकते हो। बाकी आपका ओपिनियन मेरे को ज़रूर से बताओ कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। पिछले छः महीने के अंदर कंपनी के शेयर ने बाईस परसेंट इक्कीस बाईस परसेंट का गिरावट दिखा चुका है। आने वाले समय में कंपनी के शेयर में गिरावट आ सकती है। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से ये कंपनी इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, आ, क्योंकि यार इस कंपनी की इतनी ब्रांड वैल्यू नहीं है और पूरे इंडिया के अंदर इस कंपनी की यहाँ पर प्रेजेंस नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। बाकी आपका ओपिनियन मेरे को ज़रूर से बताओ कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye. Short term and medium term के लिए कंपनी अच्छी नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहते हो ये कंपनी को तो ज़रूर से ले जा सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। बस आज के लिए इतना ही। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.